नमस्कार दोस्तों, इंडियन मनी डॉट कॉम के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है फयाज। पीपीएफ और म्यूचुअल फंड ये दो ऐसे नाम हैं जो बहुत ज्यादा उठ के आते हैं जब भी हम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो। लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के हिसाब से ये दोनों इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस काफी ज्यादा प्रेफर किए जाते हैं। दोनों के अपने अपने फायदे हैं, अपने अपने नुकसान हैं। तो आज के वीडियो में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि दोनों में से कौन सा ज्यादा बेहतर इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रिस्क की। रिस्क एक ऐसा चीज है जिसके बारे में कहा जाता है कि कितना ज्यादा हम लोग कम से कम इसे कर सकते हैं उतना ज्यादा बेहतर है। और ये दोनों ही इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में आपको रिस्क काफी कम देखने को मिलेगा, क्योंकि पीपीएफ ऑप्शन जहां एक गवर्नमेंट बैक्ड स्कीम है, ये पब्लिक प्रोविडेंट फंड के नाम से जानी जाती है, तो ये सरकार द्वारा बैक की गई है, तो इसमें आपको किसी भी तरह का रिस्क नहीं है। कोई भी चीज सरकारी हो तो वो ज्यादा प्रेफर की जाती है। और वहीं दूसरी ओर बात करें अगर म्यूचुअल फंड्स की, तो अगर आप लॉन्ग टर्म म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं, किसी भी इक्विटी लिंक्ड म्यूचुअल फंड में आप निवेश करते हैं, तो आपको आपका जो रिस्क है वो थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि over the period of long time जो भी अगर मान लीजिए आपका किसी साल में गिरावट देखने को मिली तो अगले साल में आपको थोड़ा उछाल देखने को मिलता है, तो ओवरऑल जो एवरेज बनता है आपका रिटर्न वो काफी ठीक ठाक बन जाता है। लेकिन हाँ, अगर आपने किसी शॉर्ट टर्म म्यूचुअल फंड में निवेश किया है तब जाके तो आपको थोड़ा बहुत रिस्क फेस करना ही पड़ेगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के हिसाब से पीपीएफ और म्यूचुअल फंड दोनों ही एक अच्छे इन्वेस्टमेंट ऑप्शन माने जा सकते हैं जिसमें रिस्क बहुत कम है। अगला है टैक्स सेविंग। टैक्स सेविंग हम लोग बहुत ज्यादा कंसिडर करते हैं किसी भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन में। यही कारण है कि बहुत सारे लोग किसी भी ऐसे इन्वेस्टमेंट का चुनाव ज्यादा नहीं करते जिसमें उनको बहुत कमाल के रिटर्न्स मिलते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि उसमें उनको उतने ही कमाल के टैक्सेस भी भरने पड़ते हैं। तो बात करें अगर पीपीएफ की, तो पीपीएफ एक गवर्नमेंट बैक्ड स्कीम है जैसे मैंने आपको बताया, लेकिन इसकी एक अच्छी बात यह है कि मैच्योरिटी के बाद जो भी आपको पैसा इसमें मिलता है वो कंप्लीटली टैक्स फ्री होता है, उसमें किसी भी तरह का आपको टैक्स देना नहीं पड़ता है। वहीं बात करें अगर म्यूचुअल फंड की, तो म्यूचुअल फंड में ये ऑप्शन तभी मिलेगा आपको जब आप ईएलएसएस वाला किसी म्यूचुअल फंड में निवेश करते हैं। तो इक्विटी लिंक्ड सेविंग स्कीम में अगर आप निवेश करें तब जाके आपको थोड़ा बहुत टैक्स बचाने को मिलेगा। लेकिन वो स्कीम की दिक्कत यह है कि वो स्कीम सिर्फ तीन साल के लिए है। पीपीएफ यहां पर आपको पंद्रह साल के लिए टैक्स फ्री इनकम देने का वादा करता है। और अगर आप बात करें म्यूचुअल फंड में जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट अगर आप करते हैं उसमें यदि आपको एक लाख रुपए से ज्यादा का प्रॉफिट होता है, जो कि ऑब्वियसली आपको होगा आप अगर वेल्थ क्रिएशन करने के लिए जा रहे हैं तो, तब आपको अपने कैपिटल गेन्स पर टेन परसेंट का टैक्स देना पड़ता है। अगला पॉइंट है लिक्विडिटी। लिक्विडिटी मतलब अपने पैसे को जब मन चाहे उसे निकाल पाना, पॉलिसी को बंद कर पाना इत्यादि। बात करें अगर पीपीएफ की, तो पीपीएफ में आपको यह सुविधा नहीं मिलती है। पीपीएफ एक पंद्रह साल का स्कीम है जैसे मैंने आपको बताया, तो यहां पर आपको पंद्रह साल का लॉक इन रहता है। हाँ, बहुत ही स्पेशल केसेस में आप सातवें साल के कंप्लीट होने के बाद अपने पैसे थोड़े बहुत निकाल सकते हैं। मान लीजिए आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी है या फिर आप कोई घर बना रहे हैं या खरीद रहे हैं, उस सूरत में आप थोड़े बहुत पैसे निकाल सकते हैं, पूरे नहीं निकाल सकते हैं। वहीं बात करें अगर म्यूचुअल फंड्स की, तो म्यूचुअल फंड्स आपको जब मन चाहे तब लिक्विडिटी देने की सुविधा देता है। मान लीजिए आपने पॉलिसी शुरू की और आपको कुछ वक्त बाद लग रहा है कि ना ये पॉलिसी अच्छी नहीं है, मैं किसी और पॉलिसी का चुनाव करता हूं, तब आप जब चाहें उसे आराम से तीन आसान तरीके से आप तीन अलग-अलग जरियों से आप अपने पैसों को लिक्विडेट कर सकते हैं। अगर आपने किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से करवाया तो आप फिजिकली वहां पर जाकर उनको बताकर एक फॉर्म भरकर आसानी से अपने पैसे निकालवा सकते हैं, या फिर आप अपने कस्टमर केयर को फोन करके बता सकते हैं अपने उस अकाउंट का डिटेल और आप अपने पैसों को लिक्विडेट कर सकते हैं जो आपके बैंक अकाउंट में आ जाएंगे। या फिर अगर आप एक ऐप यूज कर रहे हैं, बहुत सारे आजकल ऐप्स आ गए हैं, पेटीएम मनी हो गया, ग्रो हो गया, तो आप अपने ऐप के जरिए भी कभी भी लिक्विडिटी का ऑप्शन चुन सकते हैं और अपने पैसों को अपने बैंक अकाउंट में वापस क्रेडिट करवा सकते हैं। आखिरी और सबसे जरूरी फैक्टर जो कि किसी भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन का ट्रम्प कार्ड माना जाता है वो होते हैं उसके रिटर्न्स। बात करें अगर पीपीएफ की तो पीपीएफ के पिछले 50 साल में रिटर्न लगभग 12% से 4% तक चले हैं, मतलब मैक्सिमम उसमें 12% तक का रिटर्न मिला और मिनिमम उसमें 4% तक की उसकी रेट में गिरावट देखने को मिली है। वहीं दूसरी और बात करें अगर हम लोग म्यूचुअल फंड्स की, तो म्यूचुअल फंड्स में आपको जब कैलकुलेट ही करते हैं बहुत सारे एसआईपी कैलकुलेटर्स में, तो वो शुरुआत ही करते हैं 13% से। 13% मिनिमम एवरेज मान के चलते हैं लोग, कहीं कहीं सूरतों में आपको इससे ज्यादा देखने को मिलता है। हमने एक वीडियो बनाया था जिसमें आपको बताया था कि कैसे एक मल्टी कैप फंड्स ने आपको लगभग इस साल 38% तक का रिटर्न दिया है। तो रिटर्न के हिसाब से डेफिनेटली म्यूचुअल फंड एक ज्यादा बेहतर ऑप्शन है, लेकिन पीपीएफ के अपने फायदे हैं और पीपीएफ का रिटर्न्स कंपैरेटिवली थोड़ा कम हो सकता है, लेकिन पीपीएफ में रिस्क एकदम बेयर मिनिमम हो जाता है। म्यूचुअल फंड में थोड़ा बहुत मार्केट फ्लक्चुएशन का रिस्क बना रहता है। तो ये था आज का वीडियो। मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। इस वीडियो के पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप हमारे आने वाले किसी भी अपडेट को मिस ना करें। मेरा नाम है फयाज और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।
बाप कहता है मेरे बेटे को नहीं पता है पैसे की कीमत। बेटा कहता है मेरे पिता ने नहीं बनाई है पर्याप्त संपत्ति मेरे लिए। अतीत अतीत है, आप नहीं बदल सकते अतीत को, पर आप निर्माण कर सकते हैं भविष्य का। दस लाख परिवार बना रहे हैं अपना भविष्य फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। क्या आप निर्माण करना चाहते हैं? शुरू करें अपनी यात्रा अमीर बनने की फाइनेंशियल ffreedom App के साथ। बुद्धिमान बनो, अमीर बनो।